हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है पाप। तुम दोनों जल्दी से दूध पी लो, फिर क्लासेस का वक्त हो रहा है। अंजलि ने अपनी दोनों बेटियों रिया और टिया से कहा। बस मम्मी दो मिनट में दूध खत्म और शक्ति अंदर, छोटी टिया ने कहा। ये सुनकर अंजलि हंस पड़ी। क्लासेस के बाद रिया ने बताया, मम्मी आज कराटे क्लास में मैंने हर्ष को हरा दिया। सर ने कहा है कि वो मुझे अगले महीने होने वाली जिला स्तरीय कराटे चैंपियनशिप के लिए लेकर जाएंगे। मम्मी मेरी भी बात सुनो, मैम ने आज ड्राइंग में मेरी ड्राइंग सबसे अच्छी बताई है। उन्होंने मेरे लिए क्लैपिंग भी करवाई थी। अरे वाह, तुम दोनों ने तो मुझे बहुत अच्छी खुशखबरी सुनाई है। ये कहकर अंजलि ने दोनों को गले लगा लिया। इन तीनों की बातें अंजलि की सास सुन रही थी। वो कभी कुछ नहीं कहती। अंजलि ने अब फैसला किया है कि वो तीसरा बच्चा नहीं करेगी। बस इसी बात से अंजलि की सास नाराज़ रहती हैं। अंजलि उनकी इकलौती बहू है और उन्हें उम्मीद थी कि अंजलि उन्हें पोते का मुंह दिखा देगी। अंजलि सब कुछ भूलकर अपनी दोनों बेटियों की परवरिश पर लगी थी। वो उनकी पढ़ाई पर पूरा ध्यान देती थी। दोनों बेटियां पढ़ाई में अव्वल थीं। साथ में ही दोनों ड्राइंग कराटे भी सीख रही थी। स्कूल की हर गतिविधि में दोनों बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती थीं। अंजलि अपनी बेटियों की सफलता पर गर्व महसूस करती थी और सभी रिश्तेदारों को उनकी सफलता के बारे में बताती रहती थी। सभी रिश्तेदार और सहेलियां अंजलि की बेटियों की तारीफ करते थे। एक दिन अंजलि की सास ने बोल ही दिया कि बेटियों पर इतना घमंड अच्छा नहीं है, बेटा होता तो करती। बेटियों की माँ को दबकर रहना चाहिए, बेटियों को भी सहन करना सीखना चाहिए। इतना घमंड अकड़ शोभा नहीं देता। आगे पीछे तो वो ही लड़के वालों के आगे झुकना ही है। ये सुनकर अंजलि को बहुत दुख पहुंचा। क्यों बेटियों की माँ घमंड नहीं कर सकती? क्या बेटों की माँ को ही घमंड का अधिकार है? बेटियां जो हासिल करती हैं उनका कोई मोल ही नहीं है। बेटियों के लिए सफलता कोई मायने नहीं रखती है क्या? क्या बेटियों के सपनों का कोई मोल ही नहीं है? कुछ दिन अंजलि दुखी रही। वक्त आने पर सास को समझ आ जाएगा, अभी समझाने का कोई मतलब ही नहीं था। वक्त निकलता रहा। बड़ी बेटी रिया की एमटेक करने के बाद मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब लग गई। वहीं टिया आईएएस अधिकारी बन गई। दोनों बेटियां अपने पैरों पर खड़ी हो गईं। अंजलि की तपस्या रंग लाई। अंजलि ने मन ही मन खुद से कहा, मैंने अपनी बेटियों पर घमंड करके कोई पाप नहीं किया। ये घमंड तो हर बेटी की माँ कर सकती है। अपनी बेटियों की सफलता पर गर्व करना कोई महापाप नहीं है। आज उसने बेटियों की उपलब्धियों पर घमंड किया और उन पर विश्वास किया तो आज वो सफल रहीं। एक माँ बनकर उसने अपने बच्चों के हर सपने को पूरा किया। ज़रूरत है सही परवरिश की, सही दिशा दिखाने की। बेटियां भी आपके घमंड गर्व का कारण बन सकती हैं। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।